हेलो एवरीवन, आज मैंने सांभर बनाया है। तो ये बैगन का सांभर है। आप चाहे तो इसको चावल के साथ भी खा सकते हैं या फिर इडली, डोसा, चीला किसी भी चीज़ के साथ खाइए सांभर, या फिर आप उपमा के साथ भी खा सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। तो बनाना कैसे है उसके लिए मैंने ये पचफोरन लिया है और उसके बाद उसको थोड़ा सा इस तरह से तेल में हल्का सा लाल कर लेंगे, ये अच्छी तरह से क्रैकल हो जाएगा। उसके बाद इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट डालेंगे। देखिए तेज ये करी पत्ता है, मीठा नीम, तो ये बहुत अच्छा लगता है टेस्ट में, सांभर में बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये डालिएगा ज़रूर, स्किप मत करिएगा। तो इसके बाद इसमें लहसुन, अदरक और मिर्ची काट के डाली है मैंने। तो सारे इंग्रेडिएंट डालिएगा तो ज़्यादा टेस्ट अच्छा आता है, स्किप मत करिएगा प्लीज़, ये मेरी रिक्वेस्ट है। उसके बाद ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो प्याज डाला है मैंने ढेर सारा, इसमें बैगन डाला है। आप चाहे तो और भी सब्जियां डाल के बना सकते हैं, जैसे लौकी हुई, भिंडी हुई और सजना जिसे मुनगा भी बोलते हैं वो है, कुमड़ा है, तो ये सब डाल के बनाइए, बहुत अच्छा लगता है। मेरे वीडियो में बाकी में भी मैंने बहुत सारा सांभर बनाया है। तो इसमें टमाटर डाल देना है और टमाटर डालने के बाद इसको अच्छी तरह से भूनना है और थोड़ा सा नमक डाल देने से क्या होगा ना, थोड़ा सा नमक डाल देने से ये टमाटर जल्दी से गलने लगेगा। तो अच्छी तरह से इसको आप भून लीजिएगा और जैसे ये थोड़ा सा भुना जाए उसके बाद इसमें मसाले डालना है। तो नॉर्मल मसाले डालना है इसमें। आप थोड़ा सा नॉर्मल मसाले डालने के बाद, हल्दी उल्दी डालने के बाद थोड़ा सा इसमें सांभर मसाला डाल दीजिएगा, उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छी तरह से भूनना है और उसके बाद जो दाल आप खाते हैं, कोई भी दाल नॉर्मल, कोई इम्पोर्टेंट दाल नहीं है। और ये मैंने अरहर की दाल डाली है। आप जो भी दाल यूज़ करते हैं वो दाल का आप इसमें बना सकते हो, लेकिन हाँ दाल को कम से कम आधा घंटा इसको भिगवा के रखना है। अच्छी तरह से भिगा लीजिएगा धो के। उसके बाद इसमें डाल के दो से तीन मिनट तक भूनना है। उसके बाद जितना पानी इसमें डालने का है उतना आप डाल के इसमें दो सीटी लगा लीजिएगा। उसके बाद इसको अच्छे दो सीटी जब लग जाएगा तो ये दाल भी पक जाएगा। और उसके बाद आप इसको धनिया से गार्निश करिए और गर्मा गर्म सर्व करिए। आप ये किसी भी चीज़ के साथ इसको खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। उसके बाद मैंने इसमें दो सीटी लगाया है और बस गर्मा गर्म इसका लुत्फ़ उठाइए। और आपको मेरी recipe कैसी लगती है मेरे चैनल में जाके सब्सक्राइब शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करिए, शेयर करिए और बेल बटन को भी क्लिक करिएगा ताकि आने वाली वीडियो आपको मिल सके। और इस ऊपर से मैंने कस्तूरी मेथी भी डाला है, उसका भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप चाहे तो थोड़ा सा काली मिर्च भी आप इसको डाल सकते हैं। और ये देखिए बन के तैयार हो गया है, देखिए, और बहुत टेस्टी लगता है। देखने में भी देखिए कितना टेस्टी लग रहा है, तो खाने में तो लाजवाब है। इसी तरह से बनाइए और चैनल को सब्सक्राइब शेयर करें बिना मत जाइएगा, बेल बटन को भी क्लिक करिएगा। Thanks for watching my video, bye.